हेलो एवरीवन, आज हम लोग बीएससी ऑर्गेनिक Chemistry में स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग जो यूनिट हमने स्टार्ट की है उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is called hyperconjugation, और उसको हम लोग No bond Resonance भी कहते हैं। ठीक है, तो पहले हम लोग देखेंगे कि hyperconjugation होता क्या है, hyperconjugation के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, hyperconjugation के कितने प्रकार होते हैं यानी कितने टाइप होते हैं, ठीक है, और लास्ट में डिस्कस करेंगे hyperconjugation की एप्लीकेशन यानी hyperconjugation के अनुप्रयोग। ठीक है, तो पहले स्टार्ट करते हैं hyperconjugation. तो देखो भाई, hyperconjugation क्या होता है, सिंपली हम एग्जांपल के थ्रू समझते हैं तो जल्दी आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, देखो, ठीक है, यहाँ पर देखो ये एल्काइल ग्रुप है, ये सी एच थ्री ग्रुप है, है कि नहीं है, किससे जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री ग्रुप किससे जुड़ा हुआ है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, इस कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया है। ठीक है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर सी एच थ्री है, ये भी किससे जुड़ा है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन के, इसने डबल बॉन्ड बनाया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, ये कार्बोकैटायन है। ठीक है, तो ये भी, ये जो सी एच थ्री है एल्काइल ग्रुप, ये भी किससे जुड़ा है, उस कार्बन से जुड़ा है जिस पर पॉजिटिव चार्ज हो, तो इसको कार्बोकैटायन बोलेंगे। यहाँ पर जो सी एच थ्री है ना, वो किससे जुड़ा है, उस कार्बन के साथ जुड़ा, के साथ जुड़ा है जिसमें फ्री रेडिकल हो। ठीक है, तो hyperconjugation में क्या होता है, जो एल्काइल ग्रुप है, जैसे सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री है, इसमें जो सी एच बॉन्ड होते हैं ना, सी एच बॉन्ड ये वाले, ये वाले, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको बोलते हैं सिग्मा इलेक्ट्रॉन। तो hyperconjugation में जो ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जब वो डिलोकलाइज करना स्टार्ट करते हैं, मतलब अपनी जगह से घूमना स्टार्ट कर देते हैं, तो उसी घटना को हम लोग क्या बोलते हैं, hyperconjugation बोलते हैं। हम लोग, हम लोग कहेंगे भाई अब कंजुगेशन तो क्या होता है, कंजुगेशन में क्या होता था, पाई बॉन्ड घूमते थे, पाई बॉन्ड इधर से उधर डिलोकलाइज करते हैं कंजुगेशन में। ठीक है, हाइपर का मतलब क्या, अत्यधिक हो गया अब तो, मतलब कुछ ज़्यादा ही हो गया, जिससे क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड भी डिलोकलाइज करना लग जाएगा। ठीक है, तो जैसे मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ। सपोज that मेरे पास ये मॉलिक्यूल है, ये है C H double bond C H two. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो ये सी एच बॉन्ड है, ये वाला बॉन्ड यहाँ चले जाता है। ठीक है, बाद में इसको डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, ये वाला बॉन्ड यहाँ चले जाता है, तो यहाँ पर कैसे बन जाएगा, सी एच, ये तो ऐसा ही रहेगा, सेम टू सेम रहेगा, एच एच के ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज रहेगा, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन दे दिए तो इस पर प्लस चार्ज आएगा। तो यहाँ पर एक बॉन्ड था, एक बॉन्ड यहाँ से आ गया, तो कितने बन गए, दो बॉन्ड बन गए। सी एच यहाँ पर भी होगा। ठीक है, यहाँ पर डबल बॉन्ड था तो अब क्या है, एक ही बॉन्ड रहेगा, क्योंकि एक बॉन्ड कार्बन के ऊपर शिफ्ट हो गया है, तो सी एच टू नेगेटिव। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो कि जो ये सी एच बॉन्ड है, यहाँ पर तो बॉन्ड आपको दिख रहा था, अब यहाँ पर देखो कोई बॉन्ड है क्या, नहीं है, क्योंकि इसके जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है उसने डिलोकलाइज कर दिया। डिलोकलाइज मतलब अपनी जगह से यहाँ चले गए अब ये। ठीक है, और इसके बीच में कोई बॉन्ड नहीं है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, No bond resonance. ठीक है, तो वही यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, it is delocalization of sigma electrons of C H bond of alkyl group directly attach to an atom of unsaturated system. जो एल्काइल ग्रुप होगा वो अनसैचुरेटेड सिस्टम का होगा। अनसैचुरेटेड सिस्टम का मतलब कि, कहने का मतलब है कि डबल बॉन्डेड कार्बन के साथ या ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन के साथ वो हो सकता है, ठीक है। ये भी अनसैचुरेटेड है, देखो डबल बॉन्ड इसमें भी है, ठीक है। या ऐसा हो सकता है कि जो कार्बोकेटाइन है उस कार जिस पर कार्बन में प्लस चार्ज है, ठीक है, उसके बगल में जुड़ा हो सी एच थ्री, या फ्री रेडिकल वाला कार्बन है उसके बगल में सी एच थ्री जुड़ा हो। तो इन्हीं एल्काइल ग्रुप के जब सी एच बॉन्ड के सिग्मा इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज करना स्टार्ट कर देते हैं उसको ही बोलते हैं हम लोग hyperconjugation कहते हैं, ठीक है। ये तो हमको समझ में आता है। Thus the electron releasing tendency of the alkyl group is explained on the basis of hyperconjugation. हम छोटी क्लास में क्या पढ़ते आए हैं कि भाई जो सी एच थ्री होता है इलेक्ट्रॉन देने वाला होता है, एल्काइल ग्रुप क्या होता है, इलेक्ट्रॉन देते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होते हैं, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन देते हैं पर इलेक्ट्रॉन कैसे देते हैं हम लोग वो hyperconjugation के थ्रू एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। और hyperconjugation को ही हम लोग क्या बोल सकते हैं, बेकर एंड Nathan effect भी कहते हैं, क्योंकि hyperconjugation को डेवलप किया बेकर एंड नेथन, नेथन ने डेवलप किया, इसलिए therefore it is also called Baker Nathan effect. तो याद रखना कभी एग्जाम में ये भी आ सकता है कि बेथर, बेकर Nathan इफेक्ट को एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है। अब रिक्वायरमेंट फॉर hyperconjugation, मतलब कि क्या सभी के सभी कंपाउंड, सभी के सभी मॉलिक्यूल hyperconjugation उनमें हो सकता है क्या? अगर इन शर्तों का पालन करेंगे, हमारे पास दो कंडीशन होती है, ठीक है, अगर दो कंडीशन को फुलफिल करेंगे वो मॉलिक्यूल तो hyperconjugation उसमें हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। तो सभी मॉलिक्यूल में hyperconjugation नहीं होता है, कुछ ही मॉलिक्यूल में hyperconjugation हो सकता है जो इन कंडीशन को फुलफिल करेंगे, इन शर्तों का पालन करेंगे, ठीक है। वो शर्त क्या होती है? नंबर एक, compound should have S P two carbon of alkene, arene, carbocation और फ्री रेडिकल। सबसे पहली कंडीशन ये है। अब आप देखो ये बोल रहा है कि जो कंपाउंड है, कंपाउंड में कह रहा है जो कंपाउंड है उसमें कह रहा है कि एक एस पी टू कार्बन होना चाहिए। नंबर एक याद रखो तो, तो याद रखो डबल बॉन्ड वाला जो कार्बन होता है वो क्या होता है, एस पी टू कार्बन होता है, ठीक है। ये भी डबल बॉन्ड वाला कार्बन है क्योंकि डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा है तो इसको भी क्या बोलेंगे, एस पी टू कहेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो कार्बोकेटाइन होता है जिस पर प्लस चार्ज होता है, जिस कार्बन पर प्लस चार्ज होता है उसका हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है, एस पी टू होता है, और जिस पर फ्री रेडिकल होता है उसका भी क्या होता है, एस पी टू होता है। नंबर एक कंडीशन, मतलब कि ये दोनों के, ये चार के चार मॉलिक्यूल क्या कर रहे हैं, पहली कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं क्योंकि इनके पास एस पी टू कार्बन है, ठीक है। दूसरा, alpha carbon with respect to S P two carbon should have at least one hydrogen atom and the hybridization of alpha carbon is S P three. देखो बहुत ही सिंपल है, समझो। Alpha carbon with respect to S P two carbon, ये ऐसा बोल रहा है कि दूसरी कंडीशन ये होनी चाहिए, क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि जो एस पी टू कार्बन है ना उसके बगल में एक अल्फा कार्बन होना चाहिए। अल्फा कार्बन ये हुआ, ठीक है। तो डबल बॉन्ड के बगल वाला जो कार्बन होता है उसको बोलते हैं अल्फा कार्बन। क्या बोलते हैं, अल्फा कार्बन होना, इसको बोलते हैं कार्बन। अल्फा कार्बन में कितने एच हैं, हमारे पास तो तीन एच हैं भाई, ठीक है। तो तीन एच है पर हमको तो एक एच से भी काम चल जाएगा, ठीक है। ये है तो मतलब कि इसमें अल्फा कार्बन भी है, अल्फा कार्बन में अल्फा हाइड्रोजन भी है ये, और उसके बाद भी बोलता है कि जो ये अल्फा कार्बन है इसका जो संकरण है, हाइब्रिडाइजेशन है, वो एस पी थ्री होना चाहिए, ठीक है। तो पहचानोगे कैसे एस पी थ्री है, तो जब कार्बन सबके सब मतलब चार के चार बॉन्ड जब कार्बन बनाता है, वो जब सिंगल के सिंगल बनाएगा, ये भी सिंगल है, ये भी सिंगल है, ये भी सिंगल, ये भी सिंगल, तो उस कार्बन का संकरण एस पी थ्री होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं भाई एस पी टू कार्बन के बगल वाला कार्बन कैसा है, एस पी थ्री कार्बन है, क्योंकि ये इसने सिंगल बॉन्ड में है और उस कार्बन में एच भी है, ठीक है। तो दूसरी शर्त का ये भी पालन कर रहा है। इसको देखते हैं तो ये भी सेम वही है, एस पी टू के बगल में एस पी थ्री कार्बन है, ठीक है, उसमें हाइड्रोजन भी है। यहाँ पर भी एस पी टू के बगल में एस पी थ्री कार्बन है, इसमें हाइड्रोजन भी है। तो चार के चार मॉलिक्यूल पहली शर्त का पालन भी कर रहे हैं क्योंकि सब में क्या है एस पी टू कार्बन भी है। दूसरी शर्त का पालन भी कर रहे हैं क्योंकि एस पी टू कार्बन के बगल वाला कार्बन का संकरण क्या है एस पी थ्री है और उसमें एच भी है, अल्फा एच भी होनी चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन भी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमको पता चल गया कि क्या क्या रिक्वायरमेंट hyperconjugation के लिए होती है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि जो hyperconjugation है वो कितने टाइप का हो सकता है। तो types of hyperconjugation, it is of three type, तीन प्रकार का होता है। Number one sigma pi conjugation. Sigma pi conjugation it occurs in alkene और सब्सटीट्यूटेड एरोमेटिक कंपाउंड। देखो यहाँ पर क्या है भाई, ये एल्कीन है कि नहीं है, है ये एरोमेटिक है कि नहीं है, है क्योंकि बेंजीन एरोमेटिक होता है, उसमें कोई सब्सटीट्यूशन लगा है तो इसको बोलते हैं सब्सटीट्यूटेड एरोमेटिक कंपाउंड। तो इसमें सिग्मा पाई कंजुगेशन क्यों बोल रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो सी एच है ना, सी एच, सी एच के जो बॉन्ड डिलोकलाइज करेंगे वो कौन से होंगे, सिग्मा इलेक्ट, इनको सिग्मा इलेक्ट्रॉन कहेंगे, ठीक है। वो किसके साथ डिलोकलाइज करेंगे, जैसे यहाँ पर मैंने दिखाया ना ये सी एच, ये, ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो वो किसके साथ में कंजुगेशन में, सिग्मा पाई के साथ में कंजुगेशन है। ये वाले बॉन्ड, ये वाले जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है ये पाई बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में है, तो इसलिए क्या बोलते हैं हमको, सिग्मा पाई कंजुगेशन इसको कहते हैं, ठीक है। सेम एरोमेटिक में भी हो सकता है ये, ये एरोमेटिक में भी आप देख सकते हो। तो सिग्मा एच ये है ना, तो सिग्मा इलेक्ट्रॉन और सिग्मा एच ये वाला जो बॉन्ड है इसके साथ पाई बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में है, तो ये क्या होता है, सिग्मा पाई कंजुगेशन इसलिए कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, सिग्मा पॉजिटिव चार्ज कंजुगेशन। ये तो बहुत ही सिंपल है भाई, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड होगा, वो जो सिग्मा बॉन्ड होगा जो डिलोकलाइज करेगा वो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज के साथ कंजुगेशन में हो, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, सिग्मा पॉजिटिव चार्ज कंजुगेशन बोलते हैं, ठीक है। थर्ड होता है sigma odd electron. Odd electron मतलब फ्री रेडिकल की जो बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही है कि इसमें सी सी एच बॉन्ड है, ठीक है, तो सिग्मा बॉन्ड है यहाँ पर, सिग्मा इलेक्ट्रॉन होगा, वो कंजुगेशन में किसके साथ में है, ऑड इलेक्ट्रॉन यानी फ्री रेडिकल, मतलब कार्बन पर जो एक इलेक्ट्रॉन है उसको फ्री रेडिकल बोलते हैं, उसके साथ कंजुगेशन में है, इसलिए इसको बोलते हैं सिग्मा ऑड इलेक्ट्रॉन कंजुगेशन, ठीक है।
तो देखो अब हम लोग प्रोपीन हमारे पास है, प्रोपीन का Hyperconjugation स्ट्रक्चर ड्रॉ कैसे करते हैं उसको भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। हमारे पास प्रोपीन है भाई, ये सी एच थ्री है, ये क्या है C H three single bond C H double bond C H two है, ठीक है। यहाँ पर हमको पता है अल्फा कार्बन कौन सा है, ये वाला अल्फा कार्बन है। अल्फा कार्बन जो एच है इनको बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> तो क्या होगा, एक सी एच का बॉन्ड जो होगा यहाँ से टूटेगा, यहाँ पर आ जाएगा, तो यहाँ पर कितने बॉन्ड बन जाएंगे, दो बॉन्ड बन जाएंगे। देखो दो बन रखे हैं, ठीक है। इस हाइड्रोजन पर प्लस चार्ज आएगा, ये आ गया है, <clears throat> ठीक। ये वाला जो बॉन्ड है अंदर वाला, ये पाई बॉन्ड है इसके अंदर का, वो कार्बन के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा बन गया है, ठीक है। एक बार तो इसको घुमा दिया हमने, अब ऐसा भी तो हो सकता है भाई इसको भी तो घुमा सकते हैं। अगर इसको घुमाएंगे तो क्या होगा, फिर ये दोनों वैसे ही रहेंगे, अगर इसको घुमाएंगे तो ये दोनों वैसे ही रहेंगे, यहाँ पर दिखा रखा है, ठीक है। और इस पर प्लस आएगा क्योंकि ये वाला बॉन्ड तो यहाँ चले जाएगा, ये प्लस आ जाएगा तो डबल बॉन्ड है, ठीक है, ये डबल बॉन्ड बना है। और ये वाला बॉन्ड सेम ऐसे ही जाएगा तो सी एच टू नेगेटिव। अब इन दोनों की बारी आ गई तो इसको भी तो घुमा सकते हैं, इन दोनों को वैसे रखो, तो इन दोनों को वैसे रख दिया तो इसको घुमा दिया ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बोलता है कि in hyperconjugation structure there is no bond between alpha carbon and alpha hydrogen, thus the hyperconjugation is also called no bond resonance. तो ये बोला कि जब हमने Hyperconjugation स्ट्रक्चर देखे, किसके, प्रोपेन के देखे, तो यहाँ पर अल्फा कार्बन ये है, डबल बॉन्ड के बगल वाला कार्बन क्या होता है, अल्फा कार्बन। अल्फा कार्बन और हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन के बीच में कोई बॉन्ड नहीं है, यहाँ पर देखो नहीं है, यहाँ भी नहीं है, ठीक है, यहाँ भी नहीं है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, No bond resonance, मतलब कि इसमें बॉन्ड है ही नहीं, ठीक है। तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ Hyperconjugation, यानी Hyperconjugation के अनुप्रयोग। तो जो फर्स्ट एप्लीकेशन है वो है relative stability of alkyl carbocation. हमारे पास एल्काइल कार्बोकेटाइन होते हैं, ठीक है, इसको थ्री डिग्री है, सॉरी थ्री डिग्री है, ठीक है, three degree carbocation, two degree carbocation और वन डिग्री कार्बोकेटाइन होते हैं, ठीक है। इनकी स्टेबिलिटी को हम लोग Hyperconjugation से बता सकते हैं कि कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, कौन सा लेस स्टेबल है, ठीक है। तो हमको पता है भाई जो टर्सरी कार्बोकेटाइन होता है three degree, three degree carbocation क्यों बोल रहे हैं फिर से बता रहा हूँ, आपको पता होगा फिर भी। देखो जिस कार्बन पर प्लस चार्ज है ये वाला कार्बन है, ठीक है, ये कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, एक दो तीन, इसलिए बोलते हैं थ्री डिग्री। अब ये देखो प्लस वाला कार्बन ये है, ये कितने से जुड़ा है, दो से, तो टू डिग्री। ये प्लस वाला कार्बन एक से जुड़ा है तो वन डिग्री, ठीक है। तो क्या होता है कि जो टर्सरी कार्बोकेटाइन होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है इसके और इसके कंपेयर में। वो क्यों होता है, क्योंकि जो टर्सरी कार्बोकेटाइन है उसमें आप अल्फा कार्बन देखो, अल्फा कार्बन कौन सा होता है पहले थोड़ा ध्यान देना। इस कार्बन, जिस कार्बन पर प्लस चार्ज है उसके, उससे जुड़े वाले कार्बन, एक ये है, ये भी उससे जुड़ा है, ये भी इससे जुड़ा है इसके साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर कितने हाइड्रोजन, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तो यहाँ पर नौ अल्फा हाइड्रोजन है।
और नौ अल्फा हाइड्रोजन है तो नंबर ऑफ रेजोनेंस स्ट्रक्चर यानी नंबर ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर कितने बनते हैं, इसका फॉर्मूला होता है अल्फा हाइड्रोजन प्लस वन। यहाँ पर नौ अल्फा हाइड्रोजन है, उसमें एक जोड़ना है तो इसके टेन कॉन्ट्रीब्यूटिंग कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, मतलब कि टेन रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेंगे। जैसे हमने इससे पहले हमने प्रोपेन का बनाया था ना, चार बने थे, तो इसके दस बनेंगे कह रहा है, ठीक है। इसके देखते हैं एक बार, इसमें अल्फा कार्बन ये है, ये है, इसमें कितने हाइड्रोजन, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हो गए, छः धन एक, तो कितने कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे इसमें, सात बन जाएंगे, इसमें बनेंगे तीन धन एक चार। तो होता क्या है कि जितने ज़्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर यानी कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं वो मॉलिक्यूल उतना ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। तो टर्सरी कार्बोकेटाइन में रेजोनेंस स्ट्रक्चर यानी कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं दस, इसलिए सबसे ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। टू डिग्री में सात बनते हैं इसलिए थोड़ा सा कम है, ठीक है, और इसमें चार ही बनते हैं वन डिग्री में, तो ये तो सबसे कम स्टेबल कार्बोकेटाइन है, ठीक है। तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो Hyperconjugation से हम लोग क्या बता सकते हैं कि कौन सा वाला कार्बोकेटाइन ज़्यादा स्टेबल है, कौन सा वाला लेस स्टेबल है, ठीक है। तो नंबर टू है relative stability of free radical. हम लोग Hyperconjugation की हेल्प से जो फ्री रेडिकल होते हैं उनकी स्टेबिलिटी को भी बता सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो फ्री रेडिकल होते हैं वो भी थ्री डी तीन टाइप के होते हैं, थ्री टाइप के होते हैं। टर्सरी मतलब three degree free radical, secondary two degree free radical यानी primary one degree free radical होते हैं, ठीक है। देखो ये टर्सरी है, इसको आप ऐसे भी ले सकते हो भाई, देखो सी है, ये वाला सी हो गया, इसके साथ में तीन सी एच थ्री है, ठीक है। तो मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है। तो सेम यहाँ पर सी एच है, ये देखो सी एच है, उसके साथ दो सी एच थ्री है, तो यहाँ तो यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये टर्सरी फ्री रेडिकल है भाई, जिस कार्बन पर फ्री रेडिकल है वो तीन कार्बन से जुड़ा है, इसलिए टर्सरी बोलते हैं इसको, टू डिग्री, इसको वन डिग्री कहते हैं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर भी क्या होता है कि जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे, अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर कितने, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, अल्फा समझ रहे हो, जिस कार्बन पर एक इलेक्ट्रॉन है यानी फ्री रेडिकल है, उसके बगल वाले कार्बन अल्फा कार्बन, ठीक है, उसमें जो हाइड्रोजन होते हैं उनको बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पर नौ अल्फा हाइड्रोजन है, तो इसके रेजोनेंस कितने बनेंगे, नौ धन एक दस, ठीक है। सेम यहाँ पर कितने अल्फा है, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, तो छः अल्फा हाइड्रोजन है, छः धन एक सात बन जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर तीन, तीन धन एक चार बन जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए थ्री डिग्री ज़्यादा स्टेबल होता है, थ्री डिग्री फ्री रेडिकल ज़्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि उसमें जो कॉन्ट्रीब्यूटिंग यानी जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर होते हैं वो ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है। नंबर थर्ड है रिलेटिव स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन। हम लोग एल्कीन की जो स्टेबिलिटीज होती है, रिलेटिव स्टेबिलिटी होती है, वो भी Hyperconjugation की हेल्प से बता सकते हैं कि कौन सा एल्कीन ज़्यादा स्टेबल है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, more substituted alkene is more stable than less substituted alkene due to greater number of contributing structure in case of more substituted alkene. ये ऐसा बोल रहा है, देखो मोर सब्सटीट्यूट क्यों बोल रहा है कि डबल बॉन्ड वाला कार्बन देखो, ये ये है ना डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ एक ये है, एक ये, तो डबल बॉन्ड वाले कार्बन को छोड़ो, उसके बगल वाला कार्बन देखो, ये वाला है और ये वाला है, ठीक है। ये अल्फा होता है, ये अल्फा होता है, ये अल्फा होता है। तो कितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे, तीन अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, छः अल्फा हाइड्रोजन होंगे। छः अल्फा हाइड्रोजन होंगे तो इसके कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर कितने बनेंगे, six alpha hydrogen plus one, तो सात बन जाएंगे, ठीक है। इसमें देखो डबल बॉन्ड तो ये है, इसके बगल वाला हाइड्रोजन ये है, ठीक है, बगल वाले तीन हाइड्रोजन यहाँ पर है, तो यहाँ पर कितने कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, three alpha hydrogen plus one, तो चार, इसमें तो बनेंगे ही नहीं, जीरो, ठीक है। तो कि वही है कि भाई जितने ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे या जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतने ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है, इसलिए ये ज़्यादा, ये मोर सब्स्टिट्यूटेड है। मोर सब्स्टिट्यूटेड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इस डबल बॉन्डेड कार्बन के साथ, डबल बॉन्ड के साथ दो एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, इसलिए ज़्यादा स्टेबल है। इसके साथ एक ही एल्काइल ग्रुप जुड़ा है तो इसके कंपेयर में लेस सब्स्टिट्यूटेड है, लेस सब्स्टिट्यूटेड मतलब कम प्रतिस्थापित समूह वाला, ठीक है।